हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। आज मैं मटर की कचौड़ी की रेसिपी लेकर आई हूँ। तो देखिए किस तरह से मेरी सुंदर सी फूली फूली कचौड़ी निकल रही है। इसमें एक भी तेल नहीं पिएँगी कचौड़ी और ना ही फटेंगी अगर आप इस तरह से बनाएँगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए मैंने गेहूँ का आटा लिया है। गेहूँ के आटे में मैं अजवाइन थोड़ा सा क्रश करके डाल दे रही हूँ और तेल डालूँगी मोयम के लिए, रिफाइंड ऑयल मैंने डाला है। और उसके बाद इसमें मैं नमक डाल रही हूँ स्वाद अनुसार और फिर पानी से इसका डो लगाना है। मैं गेहूँ के आटे से बना रही हूँ, आप चाहे तो मैदे से बना सकते हैं या फिर आधा मैदा आधा गेहूँ के आटे से भी बना सकते हैं। आटे को लगाकर मैंने 10-15 मिनट के लिए रेस्ट पे रखा है। तब तक मैं स्टफिंग तैयार कर लेती हूँ। इसके लिए मैंने मटर को धुल करके ले लिया है और बिना तेल के ही हल्का सा बस नमी निकलने तक इसका जो पानी है वो हटाने के लिए बस मैंने भुना है और उसके बाद इसको दरदरा सा पीस लेना है। इसमें मैंने अदरक और हरी मिर्च और लहसुन छील करके डाल दिया है और इसका बहुत फाइन पेस्ट नहीं बनाना है, इस तरह से दरदरा पेस्ट बनाना है। गरम तेल में जीरा डालेंगे और कुछ मसाले डालेंगे जिससे कचौड़ियाँ टेस्टी हो जाएँ। तो मैंने धनिया डाला है, थोड़ा सा पिसा हुआ हल्दी डाला है, गरम मसाला, लाल मिर्च काश्मीरी वाली मैंने डाला है। अगर आप तीखा खाते हैं तो हरी मिर्च भी डाल दीजिएगा। मेरे यहाँ तीखा नहीं कोई खाता है इसलिए मैंने हरी मिर्च नहीं डाला है क्योंकि बच्चे को भी देना है। और इस तरह से कचौड़ी का मसाला आप भून लीजिए। इसमें मैं एक चम्मच बेसन मिलाऊँगी जिससे इस नमक डालने के बाद स्वाद अनुसार एक चम्मच बेसन डालने से इसकी बाइंडिंग अच्छी होगी। तो इस तरह से मसाला भून लीजिए और तैयार कर लीजिए। फिर इसके बाद मैंने चटनी भी बनाया है। एक टमाटर और धनिया, मिर्च, लहसुन, अदरक डाल करके एक टुकड़ा प्याज भी डाल दिया है। इसको बहुत महीन नहीं करना है, ऐसे दरदरा सा पीसना है। कचौड़ी के लिए खाने में बहुत अच्छा लगेगा चटनी कचौड़ी से। और इस तरह से मैं एक लोई ले करके कचौड़ी बना रही हूँ। इस तरह से एक लोई को मैं कटोरी की तरह कर करके इसमें भरूँगी। ये स्टफिंग जो मैंने मटर का बनाया है, इसको गोल गोल मैंने बना के रख लिया है जिससे आसानी हो भरने में। और सारी स्टफिंग को इसी तरह से मैं सारी कचौड़ियाँ बनाऊँगी। तो देखिए इस तरह से मेरी कचौड़ी बनकर तैयार है। अब मैं इसको फ्राई कर लूँगी। इसको मैं हाथ से भी आप बना सकते हैं। मैं थोड़ा सा इसको बेल कर बनाऊँगी जिससे कि ये थोड़ी सी सेट हो जाए, बराबर में रहे और कहीं मोटा कहीं पतला ना रहे। इस तरह से मेरी कचौड़ी देखिए बनकर तैयार है, कहीं से फटेगी भी नहीं और कितनी सुंदर है। और इसको फ्राई कर लेते हैं। गरम तेल में इसको फ्राई करना है इस तरह से और ये कचौड़ी फूली फूली बन करके तैयार हो जाती है। इसको चटनी या सॉस के साथ सर्व कीजिए, बहुत ही टेस्टी चटनी। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।